Hello friends, welcome back in eziway trading. मैं आपका दोस्त और होस्ट वरिंदर आज एक नई वीडियो आपके लिए लेके आया हूं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे rounded top pattern के बारे में। Rounded top pattern बेसिकली क्या चीज़ है, ये चार्ट पे कैसे बनते हैं, आप इसे कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आता है प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर जरूर कर दें, इससे मुझे थोड़ी मोटिवेशन मिलती है आगे आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम आ जाते हैं अपने टॉपिक पे, rounded top pattern. ये rounded top pattern बेसिकली होता है क्या, इसकी थोड़ी डेफिनेशन समझ लेते हैं। इसके बाद आपको उसका फॉर्मेशन दिखाएंगे, फिर आपको जाके लाइव चार्ट में दिखाएंगे कहाँ पे कैसे बने और वहाँ पे क्या रिजल्ट इसका मिला और आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं। Rounding information are characterized by slow reversal trend. ये स्लो रिवर्सल ट्रेंड होता है, ऐसा नहीं है कि आज ही बन जाएगा, हो सकता है इसे टाइम लग जाए बनते बनते। आपको एक तो ये ध्यान में रखना है। और बनेगा हर टाइम फ्रेम में, आपको एक मिनट में मिलेगा, दो मिनट में मिलेगा, पांच मिनट, एक घंटे में, सभी टाइम फ्रेम में आप बनता हुआ दिखेगा। ए rounded top may form at the end of extended upward trend. और एक चीज हमेशा याद रखनी है, कहीं पे भी मिल जाए वहां पे ट्रेड नहीं करना। जब टॉप पे बनेगा तब जाके इस पे आप ट्रेड कर सकते हो, आपको अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। ऐसा नहीं इन बिटवीन कहीं पे बन गया आपको लगा ये हाँ जी rounded top बन रहा है या rounded bottom बन रहा है, ऐसा नहीं समझना, अपनी अजम्पशन नहीं लगा के चलना। अगर टॉप पे मिलेगा तब जाके हम यहाँ पे ट्रेड करने वाले हैं। और इसके बाद है indicates a reversal in a long term price movement. ये इंडिकेट करता है हमें प्राइस का लंबे समय का, काफी देर का मैं बता रहा हूँ, टाइम इंटरवल इसमें एक महीने का हो सकता है, दो महीने का हो सकता है, छह महीने, मैक्सिमम साल तक का भी हो सकता है। उस पैटर्न को बनाने के लिए किसी चार्ट में वो धीरे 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 बनता रहता है। ऐसा नहीं है, अ, कि एक ही दिन में वो बन जाएगा, उसको काफी टाइम लगेगा, थोड़ा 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 प्राइस में मूवमेंट आपको दिखाई देता रहेगा और आपको ये चीज मिलेगी। ठीक है, मैंने जैसे पहले बताया, the pattern can develop over several week, month, even years and considered a rare occurrence. ऐसा नहीं है कि हर जगह मिल जाएगा आपको, मोस्टली ये आमतौर पे देखने को नहीं मिल सकता, कई स्टॉक में बनेगा। मैं आपको कुछ एग्जांपल भी दिखाऊंगा, तो आप अपने इसको आइडेंटिफाई कैसे करोगे, तो आपको मैक्सिमम चार्ट डेली देखने पड़ेंगे, तब जाके आपको कहीं पे ये दिखेगा। फिर आपको उस, उसको एनालाइज करना पड़ेगा कि ये कहाँ पे बना है, टॉप पे बना भी है या नहीं, तो वहां पे आपको प्रॉफिट होने के चांसेस रहते हैं। और सभी में मैं ये बताता ही हूँ, ये लाइन तो मेरी पक्की है, don't anticipate the pattern when rounded top become properly on screen then we have to take entry. ऐसा नहीं कि आपको लग रहा है कि बन रहा है, अब बनेगा तो सही, बन रहा है मीन ज्यादा बन चुका है, आपको लग रहा है कि जब पूरा बन जाएगा उससे पहले ही मैं एंट्री कर लेता हूँ, ऐसी आपको कोशिश करने का कोई फायदा नहीं है। जब प्रॉपर पूरा बन जाएगा चार्ट पे, फिर उसके बाद अपन अपनी एंट्री stop loss के साथ यहाँ पे करेंगे। तो आइए समझ लेते हैं इसका लुक कैसा आपको देखने को मिलेगा। ऐसा कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला जो कंडीशन है वो ये है कि स्टॉक अप ट्रेंड में होना चाहिए। नंबर एक, ऐसा नहीं कि कहीं पे भी बन गया आपने बाय कर लिया, नहीं करना। स्टॉक अप ट्रेंड में होगा, पहली कंडीशन ये है। और इसको बनने में भी टाइम लगेगा, ऐसे ऐसे जा रहा है, प्राइस थोड़ा ऊपर गया ऊपर गया, ये इसका टॉप है, अब इसके नीचे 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 आता जा रहा है, आता जा रहा है। तो यहाँ से शुरू कहाँ से हुआ था ये, यहाँ से। तो ये इसकी नेक लाइन बन गई। आम सभी में हमने यही बताया था, डबल टॉप पैटर्न में भी, डबल बॉटम पैटर्न में भी, एम पैटर्न, डब्ल्यू पैटर्न जैसे हमने समझा था, हेड एंड शोल्डर में भी ऐसे ही होता है। एक नेक लाइन सभी में होती है, जब तक नेक लाइन को ब्रेक नहीं करेगा हमें एंटर नहीं होना, ये कंडीशन है। आपको लग रहा है कि बनेगा भाई ये डबल सॉरी rounded top, तो आप यहीं पे कहीं पे एंटर हो जाओ। ये मैं रिकमेंडेशन नहीं देता, बट आप अपनी इच्छा के अनुसार कुछ भी कर सकते हैं, आपको कोई रोक भी नहीं सकता। बट मेरी जो रिकमेंडेशन है वो यही है, जब पूरा बन जाएगा चार्ट पे फिर जाके आप अपनी एंट्री कर सकते हो। ऐसा भी हो सकता है ये एक ट्रेंड लाइन बन रही है, बनेगा तो चार्ट में बहुत कुछ, ठीक है। आप यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन के ब्रेक डाउन पे भी एंट्री ले सकते हो यहाँ पे कहीं पे। तो इसके बाद जब नेक लाइन ब्रेक होगी तो फिर इसका जो डिप है उसका टारगेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो अच्छा प्रॉफिट होगा मेरे ख्याल में यहीं पे, क्योंकि प्राइस में यहाँ पे फास्ट मूवमेंट नहीं दिख रहा, क्योंकि अभी जो पैटर्न है बन रहा है। तो आपको जब बन जाएगा तो शार्प मूवमेंट आपको मिल जाएगा, तीन चार दिन में आपका काम हो जाएगा। यहाँ पे आप एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस पंद्रह से बीस दिन वेट करोगे तब जाके आपको कुछ प्रॉफिट होगा। पर यहाँ पे क्या है, जस्ट आपने यहाँ पे एंट्री डाली, मैक्सिमम एक वीक में आपको अपना टारगेट अचीव होता दिखेगा, तो ये ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। नेकलाइन के नीचे क्लोजिंग दे देगा तब जाके हम समझेंगे कि हाँ ये बन चुका है, फिर हम अपनी एंट्री बनाएंगे। I hope आपको ये चीजें समझ आई होंगी। इसके बाद हम लाइव चार्ट पे जाके इसको देखते हैं किस स्टॉक में ये बना और कैसा ये दिख रहा था बनने से पहले। क्या हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं? आइडेंटिफाई करने के लिए अगर आप प्रैक्टिकल में जैसे डबल टॉप बताया मैंने, डबल बॉटम बताया, ठीक है, जितने भी रिवर्सल और कंटिन्यूशन पैटर्न बताए मैंने, फ्लैग के बारे में बताया, तो आपको सब पहले चार्ट को स्टडी करना पड़ेगा, देखने पड़ेंगे। मैक्सिमम सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ स्टॉक आपको रोज वॉच करने पड़ेंगे। जब आपको समझ आने लग गई चीजें तो आपको बड़े आराम से वो चीजें दिखने लग जाएंगी, तो फिर आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। आप हमेशा यही उम्मीद करते हो कि कोई आएगा बता देगा तो मैं फिर एंट्री कर लूंगा, किसी के भरोसे मत रहो, अपना खुद का ट्राई करने की कोशिश करो। जब आप देखोगे एक महीना बीस पचास सौ स्टॉक आप देखना शुरू करो तो आप ये चीजें खुद देख सकते हो, खुद आपको मिलेंगी। आपको वहां पे ट्रेड अगर नहीं करना, पैसा कम है तो जस्ट एनालिसिस के लिए आप देख सकते हो। पैसा जब आपके पास होगा तो फिर पैसा तो बन ही जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब आप चीजें सीख गए तो पैसा बनाना कोई बड़ा काम यहाँ पे नहीं बच जाता। जब आपको चीजें समझ नहीं आती तो पैसा गंवाना भी यहाँ पे कोई बड़ी चीज नहीं है, आप एक दिन में भी सारा पैसा गवा सकते हो। होप आपको समझ आया होगा। अभी हम जाके लाइव चार्ट पे देख लेते हैं इसे कि कैसे ये पैटर्न बनते हैं। हम आ चुके हैं भारती एयरटेल के चार्ट पे। भारती एयरटेल को मैं देख रहा था, मुझे ये मिला यहाँ पे, आप देख सकते हो ये चीज, ये अप ट्रेंड में चल रहा था स्टॉक, ठीक है जी, अप ट्रेंड में चल रहा था। तो यहाँ पे ये पैटर्न बनना शुरू हुआ यहाँ से, ये यहाँ से इस लाइन से, और इसको मैं ऐसे मैं आपको बना के दिखाता हूँ कि कैसे बना ये चीज़, ठीक है। देख सकते हो आप, ये rounded top था। तो यहाँ पे इसकी नेक लाइन ये थी। नेक लाइन के बाद, नेक लाइन ब्रेक होने के बाद अगर हम यहाँ पे भी कहीं पे एंटर होते तो हम बड़े आराम से 10-11% का प्रॉफिट हो जाता। जो इसका डिप भी इतना ही था मैक्सिमम। हम इसको मेजर करने की कोशिश करते हैं, नेक लाइन के नीचे तक का टारगेट कितना बनता है। यही थी इसकी नेक लाइन यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे ये, तो इतना टारगेट हमें नीचे नेक लाइन ब्रेक होने के बाद मिला, ऑलमोस्ट उतना मिला, उससे भी ज़्यादा भी गया, बट हमने अपना टारगेट पूरा लिया और हम वहाँ से निकल गए। ये होता है डबल, सॉरी rounded top. बनने में कितना टाइम लगा आ, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसको हम सेलेक्ट करेंगे, ऑलमोस्ट तेरह से चौदह दिन, ये छोटे टाइम फ्रेम में है, वन आवर में है। अगर हम वन डे में जाके देखें तो वन डे में भी हमें ये मिल जाएगा कहीं ना कहीं पे। वहाँ पे टारगेट भी इसका फिर बड़ा हो चुका होगा। अगर हम वहाँ पे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ पे ये देखो, नेकलाइन के ऊपर का अगर stop loss रखेंगे तो इसके बाद भी फिर प्राइस में गिरावट आती रही। अगर आप यहाँ पे निकलना चाहते हो छोटे टाइम फ्रेम में छोटा टारगेट लेके भी निकल सकते हो, बड़े टाइम फ्रेम में बड़ा टारगेट लेके भी आप जा सकते हो। एक यहाँ पे बना, एक और स्टॉक मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, रिलायंस। रिलायंस इंडस्ट्री में भी ये बना, वो कैसे बना, कैसा दिखता है, यही है रिलायंस इंडस्ट्री। यस, तो यहाँ पे भी मैंने एक मार्क करके रखा था, 2020 में कहीं पे बना था वो। बनेगा टॉप पे, ये भी ध्यान रखना है कि टॉप पे जाके ये चीज़ बनेगी, बॉटम पे नहीं बनेगी, टॉप पे बनेगी। तो टाइम कई बार ज़्यादा लग सकता है, आपको ये भी ध्यान में रखना है। ये है जब कोरोना वाली गिरावट आई थी उससे पहले का ये सीन दिख रहा है। तो यहाँ पे इसकी नेक लाइन यहाँ पे है, इसको हम ड्रा करते हैं ऐसे, ऐसे कर लो, ये चल रहा था ऐसे राउंड टॉप राउंड में बन रहा था। यहाँ इस पे इसको कितना टाइम लगा देखो, तीन महीना यहाँ पे हो गया और तीन से चार महीने, तीन से चार महीने जब बना ये राउंड टॉप, बना कहाँ पे, टॉप पे। ये आपको क्या दिख रहा है, ये टॉप है, बना टॉप पे, ये आपको टॉप ही दिख रहा है ना। यहाँ पे प्राइस यहाँ से ऐसे आया, ऐसे आया, अब यहाँ पे गया, ये बन गया इसका टॉप। टॉप पे जाके हमें ये चीज़ देखने को मिली, तब हम एंटिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पे बीच में कहीं पे भी ये सोचने की कोशिश नहीं करनी, वहाँ पे थोड़ा आपको टेंशन हो सकता है। तो यहाँ पे हमारा stop loss इसके ऊपर था नेक लाइन के, तो नेक लाइन का जब ब्रेक, तो फिर आप देख सकते हो ये वन डे टाइम फ्रेम में इसने क्या टारगेट दिया, नेक लाइन से लेके ज़्यादा ही हो गया कुछ, चार्ट को थोड़ा छोटा कर लेते हैं। तो इस तरह आपको देखना सीखना पड़ेगा कि कैसे चीज़ें बनती हैं। सीखोगे आप तभी जब जाके मैक्सिमम चार्ट देखोगे। तो फोर्टी परसेंट का आपको यहाँ पे टारगेट देखने को मिला, मेरे ख्याल में बुरा नहीं है और टाइम भी कुछ ज़्यादा नहीं लगा। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और चीज़ें कुछ समझ आई होंगी जिसे आप अपनी ट्रेडिंग में प्रैक्टिकली अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ से लाइक शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you very much, have a nice day, goodbye.